अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी जी chiken pockets. चिकन की रेसिपी भी बताऊंगी और chiken pockets भी बताऊंगी। सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ली है, उसके अंदर मैंने डाला जी ऑयल, ठीक है। ऑयल को आप ज़रा थोड़ा सा गर्म कर लें और फिर इसके डालूँगी अंदर मैं लहसुन। लहसुन को आप थोड़ा थोड़ा चॉप कर लें, ठीक है। फिर उसके अंदर मैं डालूँगी चिकन। चिकन को आप छोटा छोटा काट लें, ठीक है। और ये बगैर हड्डी के चिकन है और इसको मैं दस मिनट के लिए इसी आंच में भूनूंगी अच्छी तरह। ये देखें, इन इसको भूनते जाएं अच्छी तरह, ज़रा इसका जो कच्चापन होगा वो दूर हो जाएगा। फिर इसके अंदर डालूंगी मैं सिरका। सिरका डालने के बाद डालूंगी जी सोया सॉस। मैंने ये तकरीबन, और फिर चिली सॉस, मैंने तकरीबन इसमें तीन तीन बड़े चम्मच सिरका, सोया सॉस और चिली सॉस डाला है। आ, मुझे तो आइडिया हो गया, मैं इसकी <laughs> मेजरमेंट नहीं करती, तो ऐसे ही मैं इसको अंदाज़े के साथ मैं डाल लेती हूँ, ठीक है। अब इसके अंदर मैं डालूँगी इस पॉइंट पे नमक और फिर उसके बाद मैं चॉप कर लूँगी प्याज को, वो प्याज डाल दूँगी मैं अंदर। और अब बारी आती है जी स्पाइसेस की। स्पाइसेस में डालूँगी हल्दी, नमक, मिर्च और ज़ीरा कुटा हुआ और साथ में दादर मिर्चें और गरम मसाला पाउडर। इसको अच्छी तरह मैंने ना अच्छी तरह भून लेना, अच्छी तरह भूनना है इसको मैंने। नमक हमने पहले ऐड कर दिया था, नमक दोबारा नहीं डालना आपने, ठीक है। तो ये देखें अच्छी तरह इसको भूनें। जब भून जाए, अब इसके अंदर मैं डालूँगी चिकन पाउडर। चिकन पाउडर के दो बड़े चम्मच डाले हैं मैंने, क्योंकि इसमें भी ऑलरेडी पहले मैंने नमक पहले डाल दिया और इसमें भी नमक होता है, इसलिए नमक जो है मैंने थोड़ा ही पहले डाला था और चिकन पाउडर डाला। अब मैं इसके अंदर डालूँगी ओपा की स्वीट्स कॉर्न्स। ये ऑलरेडी कुकड होती हैं, कुक होती हैं, इसको कुक करने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है, इसलिए इसके अंदर मैं डायरेक्ट डाल दूँगी। ये देखें मैंने डाल लिया। अब इसको मज़ीद मैं तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए हल्की आंच में इसको मैं पकाऊंगी। ये देखें अब मैं इसके अंदर डालूंगी जी काट के शिमला मिर्चें। शिमला मिर्चें काट के डालूंगी। अब इसको, और इसके बाद मैं इसके अंदर डालूंगी कैरेट, चाइनीज़ जो गाजर होती है वो वाली, आप चाहें तो दूसरी भी डाल सकते हैं। अभी इसको मैं पकने के लिए रख दूंगी। अब दूसरी तरफ से हम एक ब्रेड लेंगे और ब्रेड को किसी कटर से या आपके घर कोई गिलास है उसकी मदद से दबा कर आप इस तरह इसके ये छोटे छोटे गोल रोटियां टाइप बना लें, ठीक है। ये देखें, ये देखें कितनी अच्छी अच्छी बन रही हैं माशाल्लाह। अब बाकी जो बच गया था उसको हमने वेस्ट बिल्कुल नहीं करना, इसके हमने ब्रेड क्रम्स बना लेने हैं। ये देखें इसके ब्रेड क्रम्स बनाएंगे, बाकी जो बच गया था। अब एक प्लेट में अंडा तोड़ें और अंडा डालें। दो अंडे मैंने लिए हैं, ठीक है, दो बड़े साइज़ के अंडे ले लें आप, और अगर कम ज़्यादा हो तो आप बाद में एक और डाल सकते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर इस पॉइंट पे मैंने इसके अंदर थोड़ा सा दूध भी डाला था ताकि ज़रा इसका बैटर जो है पतला हो जाए। अब ये दोनों स्लाइस को मैं हल्का इसके कॉर्नर जो है वो मैं पानी के साथ डिप करूँगी, दरमियान से मैं पानी नहीं लगाऊंगी, ठीक है। ये देखें, और अब इसको मैं हल्का हल्का सा प्रेस करूँगी। ये देखें, ये देखिए साइडों को सिर्फ प्रेस करना है, याद रखिएगा सिर्फ साइडे को प्रेस करना है, दरमियान से फिर प्रेस नहीं करना, नहीं तो फिर वो फूलेगा नहीं। अब इसको अंडे में डिप करें अच्छे तरीके से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें बिल्कुल सॉफ्ट हाथों से। अब इसको आप इसमें ब्रेड क्रम्स में कोट करें। ये देखें ब्रेड क्रम्स के अंदर कोट करके आप एक ट्रे के अंदर साइड पे रखते जाएं इसको। ये देखें जी रेडी हो गया माशाल्लाह। अब बाकी सारे मैं बना लूँगी, ठीक है। अब सॉसेस की बारी आती है। सबसे पहले मायोनीज़ लें और इसमें केचप बिल्कुल नहीं डलती, और क्रीम हलीब वाले के और हनी, और सबसे पहले मैंने मायोनीज़ डाली है, फिर क्रीम डाली है, और अब मैं इसके अंदर डालूँगी हनी, और अब इसके अंदर डालूँगी ऑरिगेनो, ठीक है। इन दोनों तीनों चीज़ों को, और गरम मसाला पाउडर डाला थोड़ा सा बिल्कुल, और काली मिर्च, हल्का सा नमक और हल्की सी दादर मिर्च। और इस पॉइंट पे मैं इसके अंदर डालूँगी जी दूध, ये देखें। और अभी मैं इसको अच्छी तरह मिक्स करूँगी। ये मेरी सॉस तैयार हो गई है जो मैंने अंदर लगानी है। अब एक कढ़ाई लें, उसके अंदर आप ऑयल गरम कर लें और इसको डीप फ्राई कर लें। हल्के हल्के हाथों से बिल्कुल आपने इसको मतलब कि इसको फ्राई करना है कि अच्छी तरह ये बिल्कुल जैसे गोलगप्पे फूल जाते हैं ना, ऐसे ये भी फूल जाए अच्छे तरीके से। ये देखें माशाल्लाह कितना बड़ा फूल कर बनकर तैयार हो गया। इसी तरह मैं बाकी सारे भी बना लूँगी। ये देखें, ये देखें बनाएं इसको, आप यकीन करें आप इसको बना कर देखें बहुत मज़े का। अब मैंने दरमियान से इसको कट कर लिया। ये देखें ये मैंने मेरे हाथ में था, गरम बहुत ज़्यादा था, गरम गरम था। ये देखें, ये देखें अब इसको मैं, इसके अंदर मैं लगाऊंगी जी सबसे पहले जो मैंने सॉस बनाई थी वो लगाऊंगी चम्मच की मदद से, हल्की हल्की सी, ठीक है। फिर मैंने जी सलाद काटा था, बंद गोभी, खीरे, आप आप जो भी सलाद डालना चाहें आप डाल सकते हैं। आप चाहें तो खाली बंद गोभी के साथ भी बना सकते हैं। ये कीमा मैंने चिकन का भरा है इसके अंदर जो मैंने मैरिनेशन करके पका कर रखा हुआ था। और अब मैंने ऊपर सॉस लगाई है इसके, ये देखें ये देखें। और अब इसके ऊपर मैं गार्निशिंग के लिए लगाऊंगी ज़ैतून और इसको बनाकर मैं तैयार कर दूंगी। आप यकीन करें इतने मज़े के बने थे, मैंने सारे बनाकर रखने थे, बचे ही नहीं थे। <laughs>